हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। क्या हाल चाल, व्हाट्स अप, गुड इवनिंग प्यारे प्यारे बच्चों को। I hope आप सब लोग एकदम ठीक हो, परफेक्टली फाइन हो। ऑल्सो आज क्या है, नारी दिवस, तो क्या बोलना है हमको, हैप्पी विमेंस डे एवरीवन। जल्दी से जाओ मम्मी को, दीदी को, छोटी बहन को प्यार से बोल कर आओ happy women's day and say thank you कि आप हो हमारे साथ। यार सारा दिन भर मम्मी लगी रहती हैं, खाना खा ले, स्कूल चला जा, बैग पैक कर ले, ये कर ले, वो कर ले, सब करती मम्मी। बड़ी बहन आपको सजेशंस देती है, छोटी बहन बाल खींच के चॉकलेट खा जाती है। तो यार हर औरत का, हर लड़की का हमारी लाइफ में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट रोल रहा है, तो thank you कह दो आज। तो बच्चों मेरा नाम है राधिका सहगल और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले हैं? सीखने वाले हैं। आज हम लोग ट्रांसलेशन की मदद से सीखेंगे कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो कि हम रोज बोलते हैं बट इंग्लिश में थोड़ा सा ना हिचकिचा जाते हैं। तो आप लोग मेरे साथ हो तो जल्दी से थम्स अप कि हाँ मैम हम लोग एकदम रेडी हैं, जल्दी से शुरू करो। सीरीज चल रही है ना हमारी ट्रांसलेशन की, अब तक हम लोगों ने स्टोरी राइटिंग से सीखा, आज हम लोग सीखेंगे daily use sentences की मदद से इंग्लिश, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। कुछ सेंटेंसेस मैं आप लोगों को यहाँ पर लिख कर दूंगी, आप लोगों को उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके बताना है। होमवर्क समझो, क्लास वर्क समझो, कुछ भी समझो, बट कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना ज़रूरी है। पहला सेंटेंस है, हे भगवान मैं थक गई। हे भगवान मैं थक गई, बोलते ना हाय मैं मर गई, मरने नहीं देगी मैं तुमको थका रही हूँ, ठीक है। हे भगवान मैं थक गई। दूसरा, आज तो मम्मी से बहुत मार पड़ी। आज तो मम्मी से बहुत मार पड़ी। रोज पड़ती है वो अलग बात है, बट आज तो मम्मी से बहुत मार पड़ी, बहुत मार पड़ी। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी ना इंग्लिश से ज़्यादा हिंदी की राइटिंग सही लग रही है। क्या कहते हैं, हिंदी में लिखना शुरू कर दे क्लास में? ऐसे कैसे चलेगा यार, इंग्लिश की टीचर हूँ, थोड़ा मतलब इंग्लिश से भी टच रहना चाहिए ना। तो ये दो सेंटेंसेस है, कमेंट सेक्शन में आपको ड्रॉप करने हैं याद से कि इन दोनों की इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या होगी। सही वर्जन आप लोगों को आंसर्स में कमेंट सेक्शन में ही मिल जाएगा। So let's start with our first question.
आप लोगों को हर क्वेश्चन के लिए एक मिनट मिलने वाला है, एग्जैक्ट एक नहीं मिलेगा, आगे पीछे हो सकता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है, बच्चे रोज शतरंज खेलते हैं। शतरंज यानी कि चेस, बच्चे रोज शतरंज खेलते हैं। इससे आपके टेंसेस भी अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि हम लोग अभी बात कर रहे हैं रोज खेलते हैं, एक आदत है, है ना, एक आदत है तो कौन सा टेंस यूज होगा? प्रेजेंट टेंस यूज होगा। क्या बनेगा बताओ, चलो जल्दी से। बच्चे यानी कि चिल्ड्रन, रोज यानी कि डेली, शतरंज मतलब चेस, खेलना मतलब प्ले, जोड़ दो। अब तो सेंटेंस को जोड़ सकते हो। चिल्ड्रन, बच्चे बहुत सारे, तो चिल्ड्रन प्ले चेस डेली। आप लोग बताओ आप क्या खेलते हो फ्री फायर और पबजी के अलावा कोई बाहर का गेम है? हमारे टाइम पे तो यार लूडो, लूडो होता था, एक स्टैपू बोलता है कि उसको, आठ समथिंग बॉक्स बनाते थे और उस पर कूदते थे, पहले ऐसे करके फिर ऐसे करके फिर ऐसे फिर ऐसे। तो हमारे यहाँ पे स्टेपू होता था, लूडो होता था, कैरम होता था। आप बताओ आप क्या कौन कौन से गेम्स हैं? दूसरा सेंटेंस है, जब मैं वहां गया वह सो रही थी। जब मैं वहां गया वो सो रही थी। जल्दी से बताएंगे। जब मैं वहां गया वो सो रही थी। जब मैं वहां गया वो सो रही थी। सोती रहती, सारा दिन कुंभकर्ण की तरह सोती रहती। मम्मी बोलती है ना तुमको ये, यार बचपन में तुमने ये नहीं सुना तो फिर क्या फायदा। जब देखो सोती रहती है, ग्यारह बजे उठती है, खाना खाती है, फिर सो जाती है। तो क्या बनेगा इसका? जब मैं वहां गया वह सो रही थी। दो एक्शंस है, when I went there या फिर when I reached there she was sleeping। भाई वो सो रही थी। जब मैं वहां गया वो सो रही थी। क्या कर रही थी? सो रही थी। थर्ड है हमारा, क्या तुम उसे पहचानते हो? नहीं, मैं उसे बिल्कुल नहीं पहचानती। तुम बताओ क्या तुम उसे पहचानते हो? क्या होगा इसका इंग्लिश वर्जन? जल्दी से इन दी कमेंट सेक्शन। क्या तुम उसे पहचानते हो? नहीं, मैं बिल्कुल नहीं पहचानती। क्या बनेगा? पहचानना मतलब नो। डू यू know her? Do you know her question mark. Do you know her, क्या तुम उसे पहचानते हो, या फिर डू यू रिकग्नाइज हर, क्या तुम उसको पहचानते हो। नो भी हो सकता है, रिकग्नाइज भी हो सकता है। रिकग्नाइज यानी कि पहचानना, ठीक है। देन वी हैव तुम्हारा भाई कौन सी कक्षा में पढ़ता है? तुम्हारा भाई कौन सी कक्षा में पढ़ता है? जल्दी बताओ, आंसर भी बता सकते हो अगर भाई है तो। क्या मेरा भाई टेंथ में पढ़ता है, मेरा भाई ट्वेल्थ में पढ़ता है, मैम मेरा भाई तो अभी छोटा ही है। जल्दी बताओ क्या बनेगा इस सेंटेंस का। तुम्हारा भाई कौन सी कक्षा में पढ़ता है? योर ब्रदर, तुम्हारा भाई, your brother studies in which class? In which class? कौन सी क्लास में पढ़ता है? स्टडीज आएगा क्योंकि भाई एक है, ब्रदर है, सिंगुलर है तो स्टडीज आएगा। अगर यहाँ पे ब्रदर्स होता तो स्टडी होता। फर्क समझ आया? ट्रांसलेशन के साथ साथ टेंसेस भी स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करनी है, ठीक है। चलो, तुम्हें इंग्लिश कौन पढ़ाता है? Radhika Mam, ये नहीं लिखना है, इंग्लिश बताओ। तुम्हें इंग्लिश कौन पढ़ाता है? तुम्हें इंग्लिश कौन पढ़ाता है? कौन पढ़ाते भाई? जल्दी। Who teaches you English? ई हमेशा बड़ा आएगा क्योंकि इंग्लिश एक सब्जेक्ट है। Who teaches you English, ठीक है। नेक्स्ट, मेरे पहुंचने से पहले गाड़ी जा चुकी थी। ये तो हमेशा का सीन है। जा सिमरन जा में भी ट्रेन भाग रही होती है, सिमरन बस चढ़ जाती है बाय चांस, बट जनरली तो मतलब ट्रेन छूट ही जाती है ना यार, वरना चालान कट जाएगा चेन खींचने के लिए। तो मेरे पहुंचने से पहले गाड़ी जा चुकी थी। फटाफट से बताएंगे, मेरे पहुंचने से पहले गाड़ी जा चुकी थी।
The train had had left before I reached. मेरे पहुँचने से पहले ही ट्रेन चली गई यार मुझे छोड़ के, तो गलत बात है, है ना। जब वी मेट याद आई करीना कपूर की? नहीं आई, मतलब तुमने देखी नहीं है आजकल की जनरेशन। उसमें क्या होता है कि वो जैसे ही ट्रेन से उतरती है ट्रेन चली जाती है उसके आगे से, तो काफ़ी बुरा हुआ। मेरे पहुँचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी, गाड़ी आने की। The train had left before I reached. यदि तुम यहाँ आओगे हम तुम्हारी मदद करेंगे। अगर तुम मुझसे पढ़ोगे अच्छे से तो मैं तुम्हारी मदद करूँगी। हमें वोट दो, हम तुम्हारे घर में राशन पानी इलेक्ट्रिसिटी सब करवा देंगे, ठीक है यार। तो यहाँ पर जल्दी से बताओ, यदि तुम यहाँ आओगे हम तुम्हारी मदद करेंगे। जल्दी से वोट दे दो बस, यहाँ पे बिजली पानी खाना सब मिल जाएगा तुम लोगों को। जल्दी फटाफट क्विकली। यदि तुम यहाँ आओगे हम तुम्हारी मदद करेंगे। काफी अच्छे इंसान ने बोले हैं ना, हम तुम्हारी मदद करेंगे। तेरी तो लिखा ही नहीं है, तुम्हारी मदद करेंगे। क्या बनेगा? यदि तुम यहाँ आओगे, यानी कि if you will come here, will come here. यार ये तो रिश्वत वाली बात होगी कि तू आएगा तभी मदद करूँगा वरना नहीं करने वाला, गलत बात है। If you will come here we will help you. तुम हमें वोट दोगे तभी भला करेंगे वरना नहीं करने वाले, ठीक है। If you will come here we will help you, ठीक है। अब आ जाते हैं, वे छोटी छोटी बात पर लड़ पड़ते हैं। किसकी बात हो रही है? ऑब्वियसली भाई बहन की। किसकी बात हो रही है? भाई बहन की। वे छोटी छोटी बातों पर लड़ पड़ते हैं। क्या बनेगा? वे छोटी छोटी बात पर लड़ पड़ते हैं। आधी बारी तो बात ही नहीं होती, बेफिजूल में लड़ लेते हैं, है ना। लड़ते छोटे भाई बहन से, बाल वाल खींच के एकदम बाल खींचे, दीवार में सर मार दिया, बाल खींचे और खुद ही रोने लग गए कि मम्मी भाई मार रहा था। <laughs> कभी किया है ऐसे? यार ऐसे नहीं किया तो मतलब क्या ही फन किया है तुम लोगों ने कि पहले भाई को मार दिया और उसके बाद खुद ही रोने लग गए कि मम्मी भाई मार रहा है, भाई मार रहा है। तो वे छोटी छोटी बातों पर लड़ पड़ते हैं। They, they fight on small topics या फिर they start fighting They start fighting on small topics या फिर कॉन्वर्जेशन। भाई बहन होते ही ऐसे हैं यार, क्या ही कर सकते हैं, है ना। That is the essence of their relationship. Essence यानी कि वही तो खासियत है हमारे रिश्ते की कि भाई बहन को वजह नहीं चाहिए होती, बेफिजूल में ही लड़ लेते हैं। वो एक शराबी है, वो एक शराबी है। जल्दी बताओ, रोज यूज करते होंगे यार गली मोहल्ले वाले लोग ये शब्द, रोज यूज करते हैं ना, कभी ना कभी तो सुना होगा यार वो एक शराबी है, उससे बच के रहना, वो एक शराबी है, बहुत ड्रामा करता है। और अगर तुम लोग सास बहू सीरियल देखते हो तो उसमें तो बहुत ही फेमस है वर्ड, यार वो बहुत शराब पीता है, बहुत ही ज़्यादा, पड़ा रहता है नाली में कहीं। सुने ऐसे वर्ड्स? तो आज वही वाले शब्द लाई हूँ जो हम लोग रोज सुनते हैं, बट इंग्लिश में नहीं, हिंदी में सुनते हैं। तो आज इंग्लिश में सुन लो। वो एक शराबी है, ही इज अ ड्रंकार्ड। शराबी को ड्रंकार्ड बोलते हैं, या फिर he is an alcoholic, he is an alcoholic, शराबी है, ठीक है। सब्र का फल मीठा होता है। लगता है कि यार सब्र बहुत हो गया, बहुत हो गया, कुछ मिल क्यों नहीं रहा, मीठा कुछ आ क्यों नहीं रहा, आम अमरूद जैसा कुछ आ क्यों नहीं रहा। बट ये बस बोलने वाला है कि सब्र का फल मीठा होता है, असली में अमरूद या आम या फिर बढ़िया सा सेब नहीं आने वाला है, ठीक है। फल मतलब यहाँ पर दूसरा वाला फल है कि मतलब उसका रिजल्ट। फटाफट से बताएंगे सभी बच्चे, जल्दी, क्विकली। सब्र का फल मीठा होता है। Reward of patience is, reward of patience, patience is sweet. Reward of patience is sweet. ठीक है, क्लियर है भाई यहाँ तक? थम्स अप कि हाँ मैम मजे आ रहे हैं, हम तो ये रोज सुनते हैं बट इंग्लिश नहीं पता थी, आज सीख ली। थम्स अप, जल्दी से और सजेशन देना कि अगली बार हम लोग लाइव सेशन में ट्रांसलेशन कर लें, याद से सजेशन दीजिएगा। चलिए आगे आ जाते हैं। उसने बहुत गलत तरीके से बात की, बहुत गलत तरह से बात की, उसने बहुत गलत तरह से बात की। जो तुम अपने छोटे भाई बहनों से करते हो, तू, तू सिखाएगा मुझे, हैं छोटा सा है नहीं तू, तू सिखाएगा मुझे, ऐसे बोलते हैं ना कभी कभार बड़े भाई बहन। जल्दी से बताओ, उसने मुझसे बहुत गलत तरीके से बात की, जल्दी से बताएंगे।
He spoke to me rudely. He spoke to me very rudely. बहुत ही बुरे तरीके से बात की। वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। कौन? कौन अच्छी लगती है? वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। ये तो पक्का सबको पता होगा, 110% सबको पता होगा। वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। I like her very much. I like her very much. I like her very much. मुझे बहुत बढ़िया लगती है। ठीक है, बाहर में जाओ। मम्मी का काम नहीं करोगे ना तो मम्मी यही बोलने वाली हैं, या फिर दीदी का काम नहीं करोगे तो भाड़ में जाओ, जाओ भाड़ में जाओ। अब ये मत कहना कि मैम हमने तो नहीं सुना, कभी नहीं सुना, किसी और के मुंह से तो सुना होगा, आसपास नहीं सुना तो। भाड़ में जाओ। बाहर का रास्ता पता नहीं है, वरना कुछ लोग तो मुझे लगता है चले ही जाते घूमते घूमते कि यार कुछ एडवेंचरस कर लेते हैं। बाहर में जाओ, तुम्हें नहीं कह रही हूँ, सेंटेंस का बताओ जल्दी से ट्रांसलेशन। बाहर मतलब hell, go to hell, go to hell. ठीक है, चलें आगे हम लोग। एक छोटा सा होमवर्क दे रही हूँ। वुमेन्स डे है ना आज, तो ये जो वुमेन है यानी कि एक महिला, इसमें से W O M A N, इसके पांच वर्ड्स चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में। मुझे इसके पांच वर्ड्स चाहिए, चाहिए कमेंट सेक्शन में। ये आप लोगों का होमवर्क है। अभी क्लास ओवर नहीं कर रही हूँ, बट मुझे याद आया तो मैंने पूछ लिया। एंड मेक श्योर कि यार आप लोगों की क्लासेस मिस ना हो, तो क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब याद से कर लीजिएगा ये तीनों चीज़ें, ताकि अगली क्लास मिस ना हो, नोटिफिकेशन आ जाए आप लोगों के पास। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। मुझे परेशान मत करो, मुझे परेशान मत करो, मुझे परेशान मत करो।
मुझे परेशान मत करो। या तो हो सकता है डोंट डिस्टर्ब मी या फिर don't irritate me. Don't irritate me, irritate मतलब परेशान करना, तंग करना, ठीक है, ये दो हो सकते हैं। वो बहुत ही मेहनती इंसान है। वो बहुत ही मेहनती इंसान है। वो बहुत ही मेहनती इंसान है। क्या बनेगा इसका, जल्दी से, मैं इसीलिए टाइम दे रही हूँ ताकि आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सको, ठीक है। He is a very hard working person. He is a very hard working person. He is a very hard working person. Reema सुबह से खेल रही है। रीमा सुबह से खेल रही है। रीमा सुबह से खेल रही है। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस क्या बनेगा? वेट कर रही हूँ मैं, जल्दी से बता दो। रीमा सुबह से खेल रही है। रीमा, सीमा, शाम, जो भी लगाने लगा सकते हो। रीमा सुबह से खेल रही है। Reema has been playing since morning. Reema has been playing since morning. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव मैं कल बाजार जाऊंगी। मैं कल बाजार जाऊंगी। आई गेस जाऊंगी ऐसे होना चाहिए, जाऊंगी। यार मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है, आई एम सॉरी। जाऊंगी यही होता है क्या यार, जाऊंगी मैं, ऊ की बड़ी मात्रा, यार जैसे भी लिखा है प्लीज जाऊंगी समझ जाओ तुम।
कुछ यहाँ पर हिंदी के बहुत महान लोग होंगे, वो बोल सकते हैं मुझे कि मैम आपको जाऊंगी लिखना नहीं आता। यार नहीं आता, ठीक है, मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है कि मैं लिख सकूँ, बोल मैं अच्छे से ले, लेती हूँ, बट ठीक है। मैं कल बाजार जाऊंगी, आइल या फिर I will go to the market tomorrow. Go to the market tomorrow. कौन सा टेंस है ये? जल्दी से बताओ कौन सा टेंस है? I will go to the market tomorrow, कौन सा टेंस है? फटाफट। विल है तो फ्यूचर है। I will go to the market tomorrow, future indefinite tense. तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत है? बता सकते हो तुम लोग मुझे कमेंट सेक्शन में। तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत है? तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत है? जल्दी से फटाफट। तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत है? नहीं है तो आंसर बता दो यार जल्दी से। Do you have any problem with me? Do you have any problem with me? ठीक है। वो बहुत बातूनी है। वो बहुत बातूनी है। वो बहुत बातूनी है। वो बहुत बातूनी है। ही या फिर शी लगा सकते हो। He is very talkative. He is very talkative. He is very talkative. ठीक है, चलो चलते हैं हम लोग आगे। तुम्हारी एड़ी जल्दी जल्दी ठीक हो जाएगी। तुम्हारी एड़ी जल्दी ठीक हो जाएगी। तुम्हारी एड़ी जल्दी ठीक हो जाएगी। हम लोग यहाँ पर होमोफोन्स भी सीख रहे हैं साथ साथ। क्या बनेगा भाई? तुम्हारी एड़ी जल्दी ठीक हो जाएगी। Your heel will heal soon. Heal soon. ठीक है। वो बहुत ही भावुक है। वो बहुत ही भावुक है। सब लोग होते हैं यार, सब लोग होते हैं। वो बहुत ही भावुक है। क्या बनेगा english में?
देखो कितने आराम से प्रैक्टिस कर रहे हैं, कोई जल्दी नहीं है। मैं आपको टाइम भी दे रही हूँ कि आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, क्योंकि कमेंट्स तो मैं देखती हूँ क्लास के बाद, है ना, कमेंट्स तो मैं याद से देखती हूँ। सो जल्दी से आंसर बताओ, वो बहुत ही भावुक है। ही या फिर she is very emotional, he is very emotional. हम बात नहीं कर रहे हैं, हर दूसरे दिन की कहानी है ये। हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात नहीं कर रहे हैं। जल्दी से बताएंगे, हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात नहीं कर रहे हैं। We are not talking. ठीक है, हम बात नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा शोर मत मचाओ, शोर मत मचाओ, शोर मत मचाओ। जब तुम लोग शोर मचा रहे होते तो आंटी क्या कहती है, शोर मत मचाओ, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, शोर मत मचाओ। जल्दी बताओ क्या बनेगा। रोज सुनते हो यार, ये तो, ये तो पक्का रोज सुनते हो। जल्दी बताएंगे क्या होगा इसका। Don't make noise, don't make noise. ठीक है, चुप रहो, चुप हो जाओ, चुप रहो, चुप हो जाओ, क्या बनेगा? चुप रहो, चुप हो जाओ, क्या बनेगा? जल्दी से बच्चे बताएंगे फटाफट। चुप रहो या फिर चुप हो जाओ, कीप क्वाइट। अब एक क्वाइट होता है शांत रहने वाला, एक क्वाइट होता है थोड़ा मात्रा, इट्स क्वाइट डिस्टर्बिंग, थोड़ा सा डिस्टर्बिंग है वो वाला क्वाइट के बाद, टी के बाद ही आता है उसमें। सीधे बैठो, सीधे बैठो, सिट स्ट्रेट, सीधे बैठो मतलब सिट स्ट्रेट, सिट स्ट्रेट। ठीक है, आई होप यहां तक सबको क्लियर है। होमवर्क याद है ना? फाइव वर्ड्स लिखने हैं आपको वुमेन को डिस्क्राइब करने वाले, W O M A N. ठीक है, आपको वर्ड्स डिस्क्राइब करने हैं। ए से जैसे असर्टिव हो सकता है, एमिकेबल हो सकता है। दो वर्ड्स तो मैंने बता दिए, बाकी वर्ड्स आपको बताने हैं। एजर्टिव और एमिकेबल हो सकता है, बाकी वर्ड्स आपको बताने हैं। ए के एम के ओ डब्ल्यू एन सबके वोकैबुलरी अच्छी हो जाएगी। मैं होमवर्क चेक करने वाली हूँ, नेक्स्ट लाइव सेशन में पिक्चर्स भी मांगूंगी कि कहाँ लिखा तुम लोगों ने, ठीक है। सो मेक श्योर आप लोग ये होमवर्क करें याद से। Once again wishing you all a happy women's day. Also कोई डाउट है, फीडबैक देना है या कोई सजेशन देना है तो कमेंट सेक्शन में आप लोगों के लिए दरवाजे खुले हैं, जी भर कर लिखो, ठीक है। आई होप क्लास अच्छी लगी है। तो बच्चों ये हमारे तीन ग्रुप्स है। पहला हमारा टेलीग्राम पे है, इंग्लिश विद Radhika Mam, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें हम लोग क्लास के अपडेट्स देते हैं कि यार कल क्लास कब होगी, लिंक भी आ जाता है। दूसरा व्हाट्सएप ग्रुप है, इसमें भी हम लोग लिंक यहाँ दे रहे हैं, ज्वाइन करिए, वहाँ पर अपडेट्स आ जाते हैं। और तीसरा मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है जहाँ पर मैं स्टोरीज के थ्रू बता देती हूँ कि यार कल की क्लास कितने बजे होगी, कुछ फन सेशन है या फिर नहीं। तो ये सारे अपडेट्स के लिए आप लोग इनमें जुड़ सकते हैं। ग्रुप्स है दो और हमारा इंस्टाग्राम चैनल है। क्लास को कर दे ओवर फिर। चलिए सेशन को करते हैं ओवर। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बहुत ही बढ़िया फन सेशन के साथ। बाय, टेक केयर।